Hey guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing well. तो आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे एक बहुत ही सिंपल, इजी और यम्मी recipe जो है मेथी मटर मलाई। तो घर के ही कुछ सामान से फटाफट से ये बन जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये यम्मी सी इजी सी recipe methi matar malai. तो मेथी मटर मलाई बनाने के लिए सबसे पहले बना लेते हैं gravy के लिए मसाला। तो उसके लिए मैंने पैन में चढ़ा दिया थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड कर दूँगी मैं दो प्याज जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। और अब ऐड करेंगे इसमें हरी मिर्ची। तो मैंने दो से तीन हरी मिर्चों को थोड़ा सा मोटा काट लिया है। आप मिर्चें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तीन से चार टुकड़े मैंने डाले हैं अदरक के, सात से आठ लहसुन की कलियाँ और यहाँ मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची और दस से बारह डाल दिए मैंने काजू। और इन सबको एक से दो मिनट के लिए हल्का सा सॉफ्ट होने तक हिलाते रहेंगे। तो जब ये हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे तो उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ तीन टमाटर लिए हैं और इनको मैंने लंबा लंबा स्लाइसिस में काट लिया है। इसको भी हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं और अब ढक कर रख देते हैं ताकि जो हमारे टमाटर और प्याज हैं, काजू हैं, वो सब अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो पाँच से सात मिनट के बाद हम देखेंगे तो जो हमारे प्याज हैं वो अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और इनको एक बार अच्छे से हिला लेंगे। इसके बाद कर देते हैं हमारी गैस की फ्लेम को बंद और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अगर आप ऐसे gravy नहीं बनाना चाहते तो आप सिंपल तरीके से भी तड़का लगा सकते हैं। तो मसाला हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है और बड़ी इलायची मैंने निकाल दी है, उसको हम साथ नहीं पीसेंगे। और अब इसको डाल लेते हैं एक जार में और जार में डालने के बाद इसका एक अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए जार में डाल लिया मैंने और इसका अच्छा सा एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लिया है। पेस्ट हमारा देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब कर लेते हैं तड़के की तैयारी। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में डाला है तीन चम्मच घी। आप इसकी जगह ऑयल या बटर भी ले सकते हैं। और घी गर्म होने पर इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच जीरा, दो इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार काली मिर्च। और जैसे ये पक जाएंगे इसमें ऐड कर दूँगी हमारी जो gravy यानी पेस्ट जो हमने रेडी करके रखा था। और एक मिनट के लिए gravy को अच्छे से हिलाएंगे ताकि सारे मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। जैसे एक मिनट हो जाएगा इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें कुछ मसाले। एक चम्मच डालूंगी लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर्थ स्पून डालूंगी मैं हल्दी पाउडर, दो चम्मच डालूंगी मैं इसमें धनिया पाउडर और एक चम्मच डाल दूंगी मैं इसमें जीरा पाउडर। और सभी मसालों को हमारी जो पेस्ट है, हमारी gravy है, उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकाऊंगी ताकि सारे खड़े मसालों का और मसालों का फ्लेवर gravy में अच्छे से आ जाए। तो इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। जब तक हमारा जो gravy रेडी होती है, यहाँ मैं अपनी मेथी और मटर को भी रेडी कर लेती हूँ। तो उसके लिए एक चम्मच डाला मैंने घी और उसमें यहाँ एक कप मैंने ली है बारीक कटी हुई मेथी जो फ्रेश है।
और इसको मैं ऐड कर दूँगी ताकि घी में पककर इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और सब्ज़ी में एक अच्छा सा फ्लेवर आए। तो एक मिनट के लिए मेथी को हम घी में पकाएंगे और उसके बाद ऐड कर देंगे इसमें मटर। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप मटर ली है जिसको मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। अच्छे से पका लेंगे और इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर और अच्छे से एक मिनट के लिए इसको मिक्स करेंगे। इससे इसका मॉइस्चर सारा उड़ जाएगा और इनकी जो रोनेस है वो भी ख़त्म हो जाएंगी। आप चाहे तो आप इस प्रोसीजर को छोड़ सकते हैं और डायरेक्ट ही मेथी और मटर को gravy के अंदर डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और जो हमारी gravy है वो बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुकी है। इससे ज़्यादा पतली हम इसको नहीं करेंगे और अब इसमें ऐड कर देंगे मेथी और मटर जिनको हमने हल्का सा पका लिया था। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए इसको चलाएंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे जो मेन हमारा इंग्रेडिएंट है। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 कप मलाई। तो मैंने घर की फ्रेश बनी हुई मलाई ली है, आप चाहें तो क्रीम भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और मलाई ऐड करते समय इस चीज़ का ध्यान रखें, हमारी गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए। उसके बाद ही मलाई इसमें ऐड कीजिएगा और मलाई को अच्छे से हम हमारी सब्ज़ी में मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देखिए कितना अच्छा जो सब्ज़ी का कलर है वो उभर के आया है और मलाई डालने से हमारी सब्ज़ी में जो फ्लेवर है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड में नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी डालूंगी कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन कसूरी मेथी से एक अच्छा सा फ्लेवर हमारी सब्ज़ी में आएगा। अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं और एक मिनट के लिए इसको पकाएंगे, ज़्यादा देर इसको हम नहीं पकाएंगे। तो बातों ही बातों में ये लीजिए एक मिनट में हमारी पूरी हो चुकी है और सब्ज़ी भी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप इसके कलर, इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, देखने में ये कितनी यम्मी लग रही है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और अब टाइम है इसको सर्व करने का। तो कर लेते हैं हमारी सब्ज़ी को सर्व। और आप इसे किसी भी इंडियन ब्रेड या राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। घर में अगर कोई मेहमान अचानक से आ जाता है तो आप फटाफट से रेस्टोरेंट स्टाइल ये सब्ज़ी घर पर कुछ सामान से ही मिनटों में रेडी कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Do try out the recipe and leave your feedback in comment section below. Don't forget like, share and subscribe my channel. See you guys with next video. Till then tata, bye bye and thank you for watching.